पूरी तयारी है? येस, बिल्कुल है. मन लगा के पढ़ा होगा, डेफिनिटली उनको फायदा होगा. तयारी तो अच्छी है, अब देखें क्या होता है. अभी कल का पेपर देंके तो कुछ ऐसा ही लग रहा है, अब आज का पता नहीं क्या हो. तयारी तो अच्छी है. एक्स का दूसरा देने, एक लाख 50,000 से अधीक पदों पर बहाली होनी हो और ऐसे में BPSC की परीक्षा देने के लिए राजभर से और राजस के बाहर से भी काफी संख्या में लोग आए हैं. इस वक्त हम मौझूद है पत्ना के ज्रेडी विमेंस कॉलेज के बाहर, जहां पर जो है, वो बनाए गए हैं और सिर्फ बिहार से ही नहीं, अन्य राज्यों से भी आए हैं लोग और इस बार महिलाओं को हूम सेंटर नहीं दिया गया है, ऐसे में महिलाओं से भी बात करेंगे जो परीक्षा देने के लिए जा रही हैं और जानेंगे कि कैसी परीक्षा गई तैयारी कैसी है तो अच्छा सा चलिए पूरी तैयारी है एक्जाम के लिए मैं पता नहीं देखते हैं बस प्रिपरेशन आज तो लैंग्विज पेपर है क्वालिफाइंग है तो होफुली यह तो अच्छा ही होना है जी थैंक्यू अरिया परिश्या को लेका है बस नार्मल तो लिए में दिख्राइक को आपि यह तैयारी है यहां बिल्कुल हैं यह लगता है कि क्वर्शन नाविफाइंगे लिए उसके उतल क्यां पढ़ा हूँआ है आप लिए क्या सकते कि आप पढ़के अगुस तैयार करके यहां करके पास कर लेंगे पर देट लेवल का पता होगा क्या लगता है कि कैसे आने वाले हैं कैसे आने चाहिए पहले दिन को दिखते हैं पहले दिन का तफ था आज का हो सकता है साथ कल से हासान हो तेयारी कैसी है एक्जाम को लेकर बहुत अच्छी है और कोशिस भी है कि एक्जाम देने के लिए जो मैनत होगा वो करेंगे तो मैलाओं से बात कर रहे थे सेंटर दिया गया है जेडी विमेंस कॉलेज और कैसी तैयारी उनकी है और परीक्षा से पहले क्या फीलिंग आ रही है ये महलाय बता रही थी दर्श न्यूज में फिलहाल के लिए इतना ही बने रही हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए धन्यवाद